स्वागत है आप सभी का माई गैजेट experience में। दोस्तों, अभी तक इस चैनल में डिफरेंट ब्रांड के बहुत सारे प्रोजेक्टर्स के रिव्यू और कंपैरिजन किए हैं और Projector के सभी वीडियोस में आप सभी का रिस्पांस और एंगेजमेंट बहुत अच्छा रहा। इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इन सभी प्रोजेक्टर्स में एक चीज कॉमन थी, ये सभी LCD projector थे। LCD projector कम दाम में मिल जाते हैं और Picture Quality भी अच्छी रहती है। लेकिन इस वीडियो में जिस Projector का रिव्यू करेंगे वह एक DLP टेक्नोलॉजी का Projector है और एक एंड्रॉइड smart projector होने के साथ साथ इसमें active real 3D screen casting जैसे बहुत सारे Features भी हैं। तो यह Projector है Med-Eye Inferno I 3.0 A। दोस्तों, मेडआई एक इंडियन ब्रांड है जिसके तीन LCD projector review किए थे, जिनके परफॉर्मेंस, बिल्ड Quality, Features बहुत अच्छे हैं। इसीलिए मेडआई ब्रांड के ही DLP मॉडल को लिया। प्रोजेक्शन की DLP टेक्नोलॉजी वाले Projector छोटी साइज, बेहतर कलर, बेहतर इमेज कंट्रोल और बेहतर कंट्रास्ट के साथ आता है और इस टेक्नोलॉजी के Projector महंगे आते हैं। तो शुरुआत करते हैं इस Projector के Unboxing से। यह Projector इस तरह के पैकेट या बॉक्स में मुझे मिला है। इसकी पैकिंग बहुत अच्छे से की गई है। इसे ओपन करते हैं। बॉक्स के अंदर सबसे पहले एक थ्री ग्लास भी है। इस Projector के Active real थ्री के experience के लिए एक Active शटर थ्री ग्लास भी ऑर्डर किया है। इसके लिए अलग से खर्च करना पड़ेगा। अंदर में एक्चुअल Projector का बॉक्स इस तरह का है जिसमें ऊपर में DLP लिखा हुआ है। अब इसे भी ओपन करते हैं। इसकी ओरिजिनल पैकेजिंग बहुत अच्छी है। शील्ड पैक है। यह कॉम्पैक्ट सा बॉक्स है। इसका पैकेट ही LCD projector से काफी छोटा और पतला है। अब बॉक्स को फाइनली ओपन करते हैं। बॉक्स के अंदर सबसे पहले एक्सेसरीज दिख रहे हैं और इनके ही बगल में अलग से Projector रखी हुई है। यह Projector काफी छोटा कॉम्पैक्ट है। इसका वजन भी साइज के हिसाब से ठीक ठाक है। इसके साथ एक वारंटी कार्ड मिलता है और एक्सेसरीज के रूप में लैब केयर कंपनी का पावर एडॉप्टर, एक व्हाइट कलर का रिमोट कंट्रोलर, एक वीजीए केबल, एक HDMI केबल, एक एवी केबल, सिग्नल स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए एंटीना और Projector के लेंस साफ करने के लिए टिश्यू पेपर। साथ में यह थ्री ग्लास भी लिए हैं। यह एक Active शटर थ्री ग्लास है। यह थोड़ी महंगी होती है। इसके साथ एक user manual, micro USB charging cable, एक क्लॉथ बैग, ग्लास साफ करने के लिए क्लॉथ। अब देखें फिजिकली कैसा है तो यह व्हाइट कलर का लगभग 550 ग्राम का Projector काफी हैंडी है। बिल्कुल मेरे हाथ में फिट हो जा रहा है। इस फोन की साइज से कंपेयर करके इस Projector के साइज का अंदाजा लगा सकते हैं। इसकी body white glow shiny finish के साथ आता है। बिल्ट मटेरियल की क्वालिटी बहुत अच्छी है। हाथ में अच्छी ग्रिप के साथ पकड़ सकते हैं। फिसलन जरा भी नहीं है। Projector के सामने के भाग में यहाँ लेंस है। मेडआई की ब्रांडिंग है। यहाँ पर पैटर्न्स बने हुए हैं। यह एयर वेंट है।
जहाँ से गर्म हवा बाहर आते रहती है। ऊपर भी सामने मेड आई की ब्रांडिंग है। इस Projector में कंट्रोल बटन नहीं, बल्कि टच कंट्रोल पैनल है। यहाँ बीच में बहुत सारे टच कंट्रोल पॉइंट्स दिए हैं, जहाँ टच इनपुट द्वारा बेसिक कंट्रोल किया जा सकता है। पीछे इनके कुछ Features प्रिंटेड है। राइट साइड में डीसी इनपुट पोर्ट है, एक मेमोरी कार्ड स्लॉट है और नीचे ही एक वाट का स्पीकर है। पीछे बाकी सारे इनपुट पोर्ट मिल जाएँगे। यहाँ आईआर रिसीवर है, एचडीएमआई पोर्ट, दो यूएसबी पोर्ट, एंटीना के लिए port, network port, VGA port, AV port और एक ऑक्स पोर्ट है। इसी के नीचे एक और एक वाट का स्पीकर है। लेफ्ट में एक एयर वेंट है और वहीं पर इमेज फोकस करने के लिए फोकसिंग व्हील। नीचे देखें तो टेबल माउंट के लिए चार रबराइज्ड फुट है। यहाँ पर बीच में ट्राइपॉड माउंट के लिए भी पोर्ट दिए हैं और इस जगह पर लेवल एडजस्टमेंट के लिए स्क्रू नीचे ही देख सकते हैं। यहाँ कूलिंग फैन लगा हुआ है। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी, डिजाइन और साइज इंप्रेसिव है। एक थ्री ग्लास भी ऑर्डर किया है। इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी तो नहीं, लेकिन ठीक ठाक है। यह एक एक्टिव शटर थ्री ग्लास है। इसे चार्ज करने के लिए नीचे एक माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट दिए हैं। थ्री ग्लास को एक्टिव करने के लिए ऊपर एक बटन दिए हैं और इसी बटन से थ्री मोड चेंज करते हैं। कंपनी द्वारा दिए specification के अनुसार इसमें 0.45 इंच डीएमडी DLP है और एलईडी लैंप का यूज किया गया है, जिसकी लैंप लाइफ पचास हजार घंटे बताई गई है। इसका नेटिव रिजोल्यूशन 1280 गुणा आठ सौ है, मतलब यह एक एचडी Projector है और 1080p 4K video को सपोर्ट करता है। ब्राइटनेस 6000 lumens, contrast ratio 20000:1, projection distance 0.25 metre से 3 मीटर, पिक्चर साइज 20 इंच से 210 inch, auto keystone correction, Android version 6.0 और एक एक वाट के दो स्पीकर। अब Projector को स्विच ऑन करते हैं, फिर Projector और थ्री ग्लास को टेस्ट करते हैं। इसके टच कंट्रोल में बैकलाइट दी गई है तो अंधेरे में भी ऑपरेट करना आसान है। इसका टच इनपुट अच्छा रिस्पॉन्सिव है। स्क्रीन से Projector साढ़े आठ फीट की दूरी पर रखी हुई है और 90 इंच का इमेज बन रहा है और कन्वीनियंस के हिसाब से साढ़े पाँच फीट और दो फीट दूरी भी स्क्रीन और Projector के बीच रखी गई है। यह एक एंड्रॉइड वर्जन Projector है और ऑपरेट करने में काफी फास्ट और रिस्पॉन्सिव है। इसका होम पेज इस तरह का है। इसमें ओटीटी, यूट्यूब और ऑफिस जैसे ऐप्स प्री इंस्टॉल्ड हैं। इसमें बहुत सारे ऐप्स और सेटिंग दिए हुए हैं, जिनमें setting, projector setting, mirroring, file manager यह सभी मिल जाएँगे। OTT, Netflix, YouTube, browser, WPS projector और अन्य ऐप्स प्री इंस्टॉल्ड हैं और गूगल प्ले स्टोर से मनचाहा ऐप्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। रिजोल्यूशन चेक करने के लिए एक ऐप भी डाउनलोड किए हैं। सेटिंग के अंदर network, sound, display, storage, picture setting, keystone, जूम जैसी जरूरी सेटिंग्स दिए हुए हैं और वीडियो प्ले करने पर इन सारे सेटिंग के साथ साथ थ्री सेटिंग भी मिल जाएगा। Med-Eye Inferno I three point zero A DLP projector का नेटिव रिजोल्यूशन बारह सौ अस्सी गुणा आठ सौ है, जो कि एक एच डी projector है, जैसा कि कंपनी ने भी मेंशन किया है। अब इसकी Picture Quality को देखते हैं। आप स्वयं देख सकते हैं इस DLP projector की Picture Quality शानदार है, पिक्चर काफी ब्राइट है और कंट्रास्ट भी लाजवाब है। इमेज में ब्लैक डीप है, जिनके कारण इसके कलर्स ज्यादा वाइब्रेंट दिखते हैं। इतनी छोटी पोर्टेबल साइज के projector से इतना ब्राइट इमेज मिल रहा है जितना कि बड़े साइज के वजन में भारी LCD projector में मिलता है। यह projector पूरा इमेज क्लियर और शार्प प्रोजेक्ट करता है और पूरे स्क्रीन में कहीं भी ब्लर नहीं दिखता। एक एक पिक्सल्स को काउंट कर सकते हैं। इसकी Picture Quality अलग ही लेवल की है। वैसे तो डिफॉल्ट सेटिंग में इमेज अच्छे ही दिखते हैं, फिर भी अगर इमेज के parameter brightness, sharpness, contrast, colour को चेंज करना चाहें तो इसमें इमेज सेटिंग भी मिल जाएंगे और किसी भी इनपुट मोड में इमेज सेटिंग कर सकते हैं। इसमें ब्राइट, सॉफ्ट, स्टैंडर्ड जैसे प्रीलोडेड मोड भी है। कलर टेम्परेचर भी इसमें मिल जाएगा, तो प्रत्येक कलर को इंडिविजुअली सेट कर सकते हैं। इस projector में करेक्ट इमेज प्रोजेक्ट करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक कीस्टोन करेक्शन है और ऑटो कीस्टोन करेक्शन भी है, जो काफी फास्ट है। Projector थोड़ा सा भी हिल जाए तो तुरंत ऑटो कीस्टोन अपना काम करता है और इमेज करेक्ट हो जाता है और इमेज क्वालिटी में कोई फर्क नहीं पड़ता। Projector के इमेज का एस्पेक्ट रेशियो 16:9 और 4:3 में चेंज हो जाता है और कुछ जूम मोड भी मिल जाएंगे या एस्पेक्ट रेशियो जैसा भी चाहें सेट कर सकते हैं, क्योंकि इसमें मैनुअल वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जूम भी है, तो इसका इमेज करेक्शन फीचर भी इम्प्रेसिव है। यह Med-Eye Inferno I three point zero A projector लगभग सभी वीडियो फॉर्मेट को अच्छे से प्ले कर लेता है। एंड्रॉइड projector का यही एडवांटेज है। अगर कोई फॉर्मेट सपोर्ट ना करे तो नया मीडिया प्लेयर डाउनलोड कर सकते हैं। H D full H D video बहुत अच्छे से प्ले हो जाता है। 30 F P S, 60 F P S video को उतने ही फ्रेम रेट में प्ले कर लेता है। 60 एफ पी एस वीडियो इस projector में बहुत स्मूथ प्ले होता है और क्लैरिटी भी वैसी है जो किसी को भी इम्प्रेस कर देगा। 4K वीडियो इनके खुद के डिफॉल्ट मीडिया प्लेयर में प्ले नहीं हो पाता, लेकिन 4K वीडियो प्लेयर इंस्टॉल करके प्ले कर सकते हैं या HDMI मोड से प्ले हो जाएगा। वीडियो से ही संबंधित इस projector का एक और बेहतरीन फीचर है वह है इसका Active real three feature. इसमें थ्री वीडियो देखने के चार अलग अलग मेथड दिए हैं। मैंने एस मेथड से थ्री वीडियो प्ले किया और Active shutter three glass से थ्री वीडियो देखा। तो इस Projector में थ्री वीडियो देखना सच में कमाल का रहा। बिल्कुल सिनेमा हॉल जैसा थ्री experience मिलेगा। इस Active थ्री ग्लास की क्वालिटी अच्छी है। इसके कारण थ्री वीडियो कंटेंट में पर्याप्त डेप्थ मिल जाती है। इमेज का कंट्रास्ट भी इम्प्रूव हो जाता है और कलर्स में भी इन्हेंसमेंट होता है, तभी इम्प्रेसिव थ्री का experience मिलता है। दोस्तों, बहुत सारे LCD projector को थ्री projector बताकर मार्केटिंग करते हैं और बेवकूफ बनाते हैं, जबकि वे थ्री projector नहीं होते। उनमें थ्री सेटिंग होते ही नहीं, उनसे सिर्फ रेड ब्लू थ्री ग्लास से थोड़ा सा ही थ्री का एहसास हो जाता है, लेकिन कलर्स अच्छे से दिखाई नहीं देते, इमेज फीके लगते हैं। अगर उन Projector को थ्री कहा जाए तो मोबाइल फोन, LCD टीवी, पुराने सीआरटी टीवी को भी थ्री कहना चाहिए, क्योंकि रेड ब्लू थ्री को कोई भी स्मार्ट डिवाइस सपोर्ट कर लेता है। तो Med-Eye Inferno I three point zero A एक रियल थ्री Projector है, जिसमें थ्री सेटिंग्स दिए हैं और side by side three video को थ्री में देखने के लिए Active शटर थ्री ग्लास की जरूरत पड़ेगी ही। इस Projector में सारे जरूरी Connectivity पोर्ट्स दिए हैं, जिनसे Android box, computer, laptop, set top box, memory card, pen drive connect कर सकते हैं। इसमें नेटवर्क पोर्ट भी है, तो सीधे नेटवर्क पोर्ट से भी इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं और इस Projector को वाईफाई रूटर हॉटस्पॉट की तरह भी यूज कर सकते हैं, जिसके सिग्नल स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए एंटीना भी दिया गया है। इसमें वाईफाई और ब्लूटूथ जैसे वायरलेस Connectivity का भी ऑप्शन है, तो वाईफाई से या नेटवर्क पोर्ट से कनेक्ट करके यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, ओटीटी प्लेटफॉर्म से वीडियो स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, इंटरनेट ब्राउजिंग कर सकते हैं और अपने फोन की स्क्रीन को स्क्रीन कास्टिंग या स्क्रीन मिररिंग भी कर सकते हैं। ब्लूटूथ Connectivity के द्वारा फाइल ट्रांसफर किया जा सकता है। साथ ही साथ किसी भी स्पीकर सिस्टम से जो ब्लूटूथ इनेबल्ड है उससे कनेक्ट करके ऑडियो स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। चूंकि इसके दोनों स्पीकर एक एक वाट के हैं जो कि सफिशिएंट नहीं है, तो स्पीकर सिस्टम से ब्लूटूथ के अलावा ऑक्स केबल से भी कनेक्ट कर सकते हैं। साउंड सेटिंग भी अपने हिसाब से कर सकते हैं। साउंड के बेस ट्रेबल को कम या ज्यादा कर सकते हैं और स्टैंडर्ड, मूवी, म्यूजिक, स्पोर्ट्स जैसे साउंड मोड भी मिल जाएंगे। यह Projector बहुत साइलेंटली वर्क करता है और नॉइस बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करती। अब कुछ महत्वपूर्ण बातें भी जान लेते हैं जो Projector को सही यूज करने में हेल्प करेगा। तो इस Projector में लगभग नौ जीबी तक इंटरनल मेमोरी यूज करने के लिए मिल जाता है, तो जरूरी फाइल्स, वीडियोस डाउनलोड करके या ट्रांसफर करके स्टोर कर सकते हैं। Projector को फ्लैट सरफेस पर रखकर इमेज प्रोजेक्ट करते हैं तो पूरा इमेज माउंटिंग सरफेस या हॉरिजॉन्टल सरफेस के ऊपर प्रोजेक्ट होता है। इसका बेनिफिट यह है कि लेवल एडजस्टमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी या बहुत कम पड़ेगी। अगर Projector फ्लोर में भी रखें तो भी पूरा इमेज वॉल पर या स्क्रीन पर प्रोजेक्ट होगा।
फ्लोर पर इमेज नहीं पड़ेगा। Projector के एलईडी लाइट को मीडियम या लो लाइट मोड में रख सकते हैं। इस Projector को Projector स्क्रीन के बिल्कुल समानांतर या पैरेलल रखें, तभी पूरी तरह क्लियर इमेज मिलेगा। अगर कहीं पर भी ब्लर दिखे तो Projector को सही अलाइन करें। पहली बार एक्टिव शटर 3D ग्लास को यूज कर रहे हैं तो यूज करने से पहले कम से कम आधे घंटे तक चार्जिंग करें। 3D ग्लास में 3D के दो मोड हैं और इसमें दिए बटन को दबाकर 3D मोड चेंज करते हैं। तो बारी बारी से दोनों 3D मोड में स्विच कर लें, क्योंकि सही मोड पर ही असली 3D देखने को मिलेगा। इस Projector के ऊपर में टच कंट्रोल्स दिए हैं जो काफी इफेक्टिवली काम करता है, लेकिन रिमोट कंट्रोलर से ऑपरेट करना ज्यादा आसान है। तो अंत में दोस्तों, Med-Eye Inferno I three point zero A एक बहुत बढ़िया H D D L P projector है। यह Projector Amazon में लिस्टेड है, लेकिन आमतौर पर उपलब्ध नहीं रहते हैं, इसलिए IndiaMART के थ्रू सीधे सेलर से कांटेक्ट करके परचेस कर सकते हैं। मैंने भी ऐसा ही किया। कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यह Projector सैंतीस हजार रूपए में मिल जाएगा। थ्री डी ग्लास तीन हजार रूपए का पड़ा। DLP टेक्नोलॉजी के Projector महंगे ही आते हैं, फिर भी इस प्राइस में यह DLP HD projector सही डील है। इसका थ्री डी ग्लास थोड़ा महंगा जरूर है, लेकिन इस Projector के साथ कंपैटिबल है। तो यह Projector भले ही साइज में छोटा है, लेकिन परफॉर्मेंस और Features एक्सीलेंट है। इसका portable design, picture quality, smart features, active three D support इसे वैल्यू फॉर मनी Projector बनाती है। इसका यूज एंटरटेनमेंट के साथ साथ प्रोफेशनल, एजुकेशनल और गेमिंग पर्पस के लिए किया जा सकता है। मतलब हर आवश्यकता के लिए परफेक्ट है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए और इस वीडियो का इंतजार करने के लिए धन्यवाद।